Hello everyone, welcome to Shivi Studyship. This is chapter 14 of RS Sharma Ancient Indian History. Already इससे पहले हम 13 चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं। ये हमारा चैप्टर 14 है जिसमें हम पढ़ेंगे Jainism और Buddhism के बारे में। लास्ट चैप्टर में हमने पढ़ा था कि किस तरह से लेटर वैदिक फेज़ में बहुत सारी चीज़ें चेंज हो चुकी थी अगर हम कंपेयर करते हैं अर्ली वैदिक टाइम से। और लास्ट टाइम जो था लेटर वैदिक फेज़ का, उसमें जो चार जो वर्ण सिस्टम थे उसमें जो ब्राह्मण्स थे और जो क्षत्रिय थे उनके बीच में धीरे धीरे क्लैश होने लगा था। दोनों ही आपस में सुप्रीमेसी के लिए उनके मन में ये आने लगा था कि क्षत्रिय सोचते थे कि वो ज़्यादा सुप्रीम है और जो ब्राह्मण थे वो सोचते थे कि वो ज़्यादा सुप्रीम है। तो यहाँ अब हम देखेंगे किस तरह से उन दोनों क्लैश की वजह से एक नया जो धर्म है वो निकल कर आते हैं, एक जैन धर्म और एक बौद्ध धर्म। क्योंकि जो जैन धर्म और बौद्ध धर्म को दोनों ही जो लाने वाले जो लोग थे वो कोई और नहीं बल्कि वो वर्ण सिस्टम में से क्षत्रिय कुल से ही बिलोंग करते थे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Numerous religious sect arose in the mid Gangetic plain in the sixth and the fifth century. ठीक है, तो बहुत सारे रिलीजियस सेक्ट है जो वो यहाँ से इमर्ज होते हैं, कौन से वाले रीजन से? मिड गैंगेटिक प्लेन वाले से। और ये टाइम था सिक्स से लेके फिफ्थ सेंचुरी बीसी के आसपास का। We hear as many as sixty two of them and many of these sect were based on the regional custom and ritual practice by the different people living in the north east India. बहुत सारे जो ये जो कस्टम्स और रिचुअल जो देखे जाते हैं और बहुत सारे जो सेक्ट अभी इमर्ज होते हैं रीजनल बेसिस पे, वो ज़्यादा देखे जाते हैं नॉर्थ ईस्ट इंडिया की साइड पर। वहाँ से सबसे ज़्यादा अलग-अलग जो सेक्ट्स है वो निकल कर आते हैं और सबकी अपनी जो कस्टम्स थी, जो रिचुअल्स थे, रीति रिवाज थे, वो काफ़ी अलग थे। Of the sect Jainism and Buddhism were the most important. वैसे तो देखिए इसमें बताया हुआ है कि 62 ऐसे डिफरेंट डिफरेंट सेक्ट आते हैं जो वहाँ से उस टाइम पे मर्ज होते हैं, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट जो दो आते हैं वो होते हैं जैन और Buddhism. ठीक है, Jainism और जो Buddhism होते हैं वो सबसे इंपॉर्टेंट होते हैं and they emerged as the most potent religious reform movement. और कहीं ना कहीं ये बहुत बड़े बदलाव को लेकर आएंगे सोसाइटी के अंदर Jainism और Buddhism. ओके,
अब देखते हैं द कॉजेज ऑफ ओरिजिन. इनके और मतलब इनका जो ओरिजिन था उसके होने के पीछे रीज़न क्या रहे हैं। Post Vedic society was clearly divided into four वर्ण, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। हम सबको पता है लास्ट टाइम जब हमने पढ़ा था कि जो पोस्ट वैदिक सोसाइटी थी उसमें वर्ण सिस्टम आ गया था और पूरी सोसाइटी को चार वर्णों में डिवाइड कर दिया था, जिसमें सबसे जो सुप्रीम थे वो ब्राह्मण थे, उनके बाद फिर क्षत्रिय, फिर वैश्य और फिर शूद्र। ईच वर्ण वॉज असाइंड well defined function, और हर वर्ण को उनके काम बता दिए थे, उनके कामों से उनको डिफाइन कर दिया था कि आप इस वर्ण में हो तो आपको ये करना है, और जो दूसरा जो वर्ण है उसको उसका काम बता दिया। और यहाँ पर जो आपको जो वर्ण मिलता था वो आपके जन्म के आधार पर मिलता था कि आप किसी क्षत्रिय फैमिली में पैदा हो गए तो आप वर्ण से क्षत्रिय हो गए, आप किसी ब्राह्मण फैमिली में पैदा हो गए तो आप ब्राह्मण बन गए। जो दो हायर जो वर्ण थे सबसे ज़्यादा उन्हीं के पास पावर, प्रेस्टीज और प्रिविलेजेस होते थे, और ये दो वर्ण कौन से थे? ब्राह्मण और क्षत्रिय। और जो बाकी लोअर वर्ण थे उनके पास ये प्रेस्टीज, पावर, प्रिविलेज ऐसा कुछ भी नहीं था। जो ब्राह्मण थे Who were allotted the function of priest and the teacher. तो बेसिकली जो ब्राह्मण होते थे वही उस समय जो प्रिस्ट का जो मंदिर में जो पुजारी होते हैं उनका काम भी वही करते थे, जो पुरोहित वगैरह होते हैं, और टीचर्स का काम भी वही करते थे। और अपने आप को सबसे ज़्यादा हाई स्टेटस उन्होंने दिया हुआ था कि सोसाइटी पर सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट स्टेटस था वो ब्राह्मण्स का था। They demanded several privilege and including those of the receiving gift and exemption from the tax and the punishment. और इनको किसी भी टैक्स से बाहर रखा हुआ था, इन ना किसी तरह की कोई पनिशमेंट दे सकते थे, और बल्कि इनको बदले में गिफ्ट भी दिए जाते थे कि अगर आपको अपने पाप कम करने हैं या कोई पुण्य कमाना है तो आपको ब्राह्मण्स को गिफ्ट देने हैं, ठीक है, इस तरह से था। Post Vedic text show many instance of such privilege enjoy by them. तो पोस्ट वैदिक टाइम में देखा गया है कि बहुत सारे तरह के अलग-अलग तरह के जो प्रिविलेजेस होते हैं वो ये लोग इंजॉय करते हैं जो ब्राह्मण्स होते हैं। अब बात करते हैं क्षत्रिय। जो क्षत्रिय थे उनको सेकंड पोजीशन मिली हुई थी, ठीक है, उस पूरे वर्ण सिस्टम में वो सेकंड पोजीशन पर आते थे। वन फर्स्ट पोजीशन पर कौन था? जो ब्राह्मण थे। और जो क्षत्रिय थे उनका बेसिकली काम ये होता था कि उनको लड़ाई करनी है, मतलब वो जो फाइट वगैरह करते थे, फिर बाद में जो पूरा जो स्टेट होता है, है ना, उसको गवर्न करते थे किंग बनकर। और उनको उनकी जो वो थी कि उनको पैसा कहाँ से मिलते थे या उनको जो टैक्स वगैरह जो मिलता था वो किससे मिलता था? पीजेंट से। जो उस एरिया में जो भी पीजेंट किसान वगैरह होते थे वो उनको टैक्स देते थे। तो ये एक किसका काम था? जो क्षत्रिय का काम था। तो क्षत्रिय का बेसिकली काम ये था कि अपने राज्य को प्रोटेक्शन देना है और उसके बदले उस राज्य के जो पीजेंट है वो जो उस उनका वहाँ का किंग है, ठीक है, उसको वो टैक्स देंगे। जो वैश्यास थे उनका काम था कि वो एग्रीकल्चर करेंगे, कैटल रियरिंग करेंगे और ट्रेड करेंगे। ओके, ये भी टैक्स पेयर होते थे, ठीक है, इनको भी टैक्स देना होता था किसको? क्षत्रियों को, क्योंकि क्षत्रिय ही उस समय जो किंग वगैरह होते थे वो क्षत्रिय ही बनते थे। Along with the two higher varna they were placed in the category of Dvija और द ट्वाइस बॉर्न, ठीक है। और अद्वैत Dvija was the entitled to wear the sacred thread and the study the Vedas. अब यहाँ पर जो ये विजय करके जो एक टर्म दी हुई है, इसका मतलब ये था कि यहाँ पर जो वर्ण जो सिस्टम है, वर्ण सिस्टम में जो ऊपर की जो तीन कास्ट हो गई, उनको वो जो धागा पहनने की जो होती है, एक उपनयन जो संस्कार होता है कि जब कोई गुरुकुल जाएगा तो उससे पहले उसको गले में वो उपनयन संस्कार होता था। एक गले में आपने अभी भी देखा होगा कि लोगों के गले में एक ऐसे क्रॉस करके ना एक थ्रेड डाल दिया जाता है, ठीक है। तो वो करने का जो अधिकार था वो वैश्यास को भी था, ब्राह्मण को तो था ही, क्षत्रिय को भी था, लेकिन वैश्यास को भी था। Okay, the Shudra were mean to serve the three higher varna. लेकिन अब यहाँ पे जो शूद्र थे उनकी कंडीशन सबसे ख़राब थी, क्योंकि शूद्र का काम क्या था कि अपने से ऊपर जो तीन वर्ण है उनको आपको सर्विस प्रोवाइड करनी है। Along with women were barred from the Vedic studies. और यहाँ तक कि उनको सिर्फ सर्विस प्रोवाइड करनी है, लेकिन उनके पास ना तो वो उपनयन संस्कार कर सकते हैं, इस पवित्र धागे को बांध सकते हैं, और ना जो स्टडी है वेदों की, ना उसकी स्टडी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये शूद्र का काम था। तो यहाँ पर आप समझ गए होंगे वो क्या काम करते थे, डोमेस्टिक स्लेव्स, ठीक है ना, एग्रीकल्चर स्लेव्स, मतलब अगर एग्रीकल्चर भी करना तो उसमें भी गुलाम बन के, क्राफ्ट्समैन का काम करते थे या फिर लेबर वाला काम करते थे, मतलब जो सबसे नीचे तबके का काम उस समय समझा जाता था उसको करने वाले के लिए उसको करना शूद्रों का काम समझा जाता था कि ये काम कौन करेगा, शूद्र करेंगे।
और इनको मैंने जैसे कि बताया वैदिक स्टडी वगैरह से बहुत दूर रखा था, पढ़ाई लिखाई का इनको कोई अधिकार नहीं था, कोई राइट नहीं दिए थे। और सेम यही कंडीशन स्टडीज़ के मामले में किसके पास थी, वुमेन के पास थी। Okay, they were described as cruel, greedy and thieving in their habit and some of them were treated as a untouchable. अगर उनकी लैंग्वेज में देखें, जो ऊपर जो अप-, अपर कास्ट थी, उनको ये लगता था कि ये लोग जो शूद्र हैं बहुत क्रूअल होते हैं, बहुत ग्रीडी होते हैं, चोर होते हैं, है ना, इनकी तो हैबिट ही ऐसी है, और इस वजह से उनको अनटचेबल्स कहा जाता था। ठीक है, जो शूद्र हैं उनको अनटचेबल्स कहा जाता था कि ये छूने लायक भी नहीं है, इनको छूना भी नहीं चाहिए। जो हायर वर्ण थे उनके पास सबसे ज़्यादा प्रिविलेज थी और जो लोअर वर्ण थे उनके पास कोई भी प्रिविलेज उस समय नहीं होती थी, बल्कि अगर उनसे कोई गलती भी हो जाती थी तो उनको बहुत ही, अ, बहुत ज़्यादा एक हार्श पनिशमेंट दिया जाता था। जो वर्ण है divided society seem to have been generated tension. अब इन सब चीज़ों की वजह से जो सोसाइटी है उसके अंदर टेंशन क्रिएट होने लगी। We have no means of ascertaining the reaction of the Vaishyas and the Shudra, but the Kshatriya who functioned as ruler reacted strongly against the ritualistic domination of the Brahman. अब यहाँ पर देखिए हो क्या रहा था, जो ब्राह्मण थे वो अपने आप को सुप्रीम बता रहे थे हर जगह। अब ये, अब इतनी हिम्मत उस समय शूद्रों में या वैश्यास में तो थी नहीं कि वो ब्राह्मण के अगेंस्ट जा सके, लेकिन ये चीज़ पसंद क्षत्रिय को भी नहीं थी जब ब्राह्मण वो अपना हर जगह अपना डोमिनेशन दिखाते थे। लेकिन क्षत्रिय यहाँ पर बहुत ही स्ट्रांगली उन्होंने जो ब्राह्मण्स हैं उनके अगेंस्ट गए वो, और यहीं से फिर कहीं ना कहीं से एक चेंज आएगा। और यहाँ पे फिर उसके बाद कुछ प्रोटेस्ट मूवमेंट चलाए गए इन्हीं सब चीज़ों के खिलाफ कि जो, जो, जो जिस, अ, वर्ण में जन्म लेता है उस वर्ण का ही उसको मान लिया जाता है, चाहे उस इंसान का शूद्र पैदा हुआ है कोई, और शूद्रों में मतलब कोई पैदा हुआ है उसका चाहे पढ़ाई लिखाई में कितना भी मन हो, लेकिन उससे वो हक छीन लिया जाता था कि तुम नहीं पढ़ाई कर सकते क्योंकि तुम एक शूद्र की कैटेगरी में पैदा हुए हो, है ना। और ब्राह्मण चाहे बिल्कुल ना पढ़े, उसके घर में चाहे कोई ऐसा बच्चा हो गया कि जिसका बिल्कुल पढ़ाई लिखाई मन नहीं है, लेकिन फिर भी उसको एक ब्राह्मण वाली कैटेगरी में उसको वही रिस्पेक्ट दी जाएगी। तो ये चीज़ें अब धीरे धीरे लोगों के दिमाग में आने लगी, और खासकर जो क्षत्रिय लोग थे, क्योंकि क्षत्रियों को क्या लगता था कि भाई सारा लड़ाई झगड़ा तो हम करते हैं, वॉरियर तो हम अपनी जान पे खेल के हम जाते हैं और सब कुछ लेके ये चले जाते हैं जो अपने आप को सुप्रीम बताते हैं। अब यहाँ पर the Kshatriya reaction against the domination of the Brahman who claimed various privilege was one of the cause of the origin of the new religion. तो यही एक बहुत बड़ा स्ट्रॉन्ग रीज़न बना, क्योंकि जो ब्राह्मण थे वो अपना हर जगह डोमिनेशन दिखाते थे और क्षत्रिय को ये चीज़ बिल्कुल पसंद नहीं थी कि सारी मेहनत हम करते हैं और ये प्रिविलेज सारे इनको मिल जाते हैं। तो वर्धमान, अ, जो महावीर थे, who really founded Jainism and Gautam Buddha who founded Buddhism. हालांकि जो जैन धर्म था वो बहुत पहले ही शुरू हो चुका था, ठीक है, जो ऋषभ देव है उन्होंने इसको शुरू किया था, लेकिन जो एक चरम सीमा पर जो अपने पीक पर गया, ये सबसे ज़्यादा जब ये इसको पहचान मिली वो शुरू हुई महावीर के टाइम पे। और वहीं जो बौद्ध धर्म है उसको फैलाने वाले कौन थे, उसको उसके फाउंडर थे गौतम बुद्ध। और ये दोनों ही महावीर और जो गौतम बुद्ध दोनों ही कहाँ से बिलोंग करते थे, क्षत्रिय क्लैन से बिलोंग करते थे, ठीक है।
The real cause of the rise of the new religion lay in the spread of a new agriculture economy in the north eastern India. ठीक है, और दूसरा रीज़न क्या बना, एक नए रिलि-, अ, जो रिलीजन आया उसके पीछे का रीज़न था कि अब जो न्यू एग्रीकल्चर इकोनॉमी थी वो नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में बहुत ज़्यादा फैलने लगी थी। जो नॉर्थ ईस्ट इंडिया था जिसमें कौन-कौन से पार्ट आते थे उस समय, eastern UP, north, northern and southern Bihar has about 100 centimetre of rainfall. अच्छी खासी रेनफॉल हो रही थी तो वहाँ पर एग्रीकल्चर भी बहुत अच्छा हो रहा था। And these areas were colonized on a large scale. और उस समय पे जो ये मैंने आपको जितने भी जो एरिया बताया ये बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से इनकी ग्रोथ हो रही थी। They were densely forested and could not be easily cleared without the aid of the iron axe. काफ़ी ज़्यादा घने जंगल थे, लेकिन घने जंगल को क्लियर करना बिल्कुल भी आसान नहीं था अगर हमारे पास आयरन एक्सेस नहीं होती, लोहे की जो कुल्हाड़ियाँ होती अगर वो नहीं होती। Although some people lived in these areas prior, uh, prior to the 6th century BC, they used implement of bone, stone and the copper and led a, a precarious life on the bank of the lake and river and river influence. तो देखिए जो इससे पहले के जो लोग थे सिक्स सेंचुरी बीसी तक के जो लोग थे वो टूल्स के नाम पे वो बोन से बने हुए टूल्स, स्टोन से बने हुए टूल्स या कॉपर से बने हुए टूल्स को यूज़ करते थे और जो भी किसी, अ, लेक या रिवर के आसपास या रिवर कॉन्फ्लुएंस पे जो भी लैंड होती थी वहाँ पर वो अपनी सेटलमेंट्स वगैरह चलाते थे, है ना, वहीं पे वो बस जाते थे अपनी खेती बाड़ी करने के लिए। तो ठीक है। In the mid-Gangetic plain, large scale habitation began toward the end of the 6th century BC. लेकिन अभी जब सिक्स सेंचुरी बीसी के बाद वाला जो टाइम आता है, उसके एंडिंग वाला टाइम आता है, अब मिड गैंगेटिक जो प्लेन था वहाँ पर एक बहुत बड़ी लार्ज स्केल हैबिटेशन वहाँ पर सेटअप हो गई, सेटलमेंट काफ़ी ज़्यादा हो गई इस एरिया में जो अब तक नहीं थी। क्यों? क्योंकि अब यहाँ पर आयरन की डिस्कवरी हो चुकी थी, आयरन मिल चुका था और आर्यन के मिलते ही, अ, सॉरी, आयरन के मिलते ही अब यहाँ पर उसके टूल्स बनाने शुरू कर दिए थे, जिससे कि लोगों को क्या बन गया था, अब वो बहुत सारे एक्सेस बना के, कुल्हाड़ियाँ बना के और वो आराम से वो क्या कर सकते थे, एग्रीकल्चर कर सकते थे। जो यूज़ था आयरन टूल का, उसी ने जो फॉरेस्ट है उनको क्लियर करने में उनकी हेल्प करी, फिर उसको एग्रीकल्चर बनाने में हेल्प करी और इसी वजह से वहाँ पर फिर लार्ज एक सेटलमेंट वहाँ पर इस्टेब्लिश हो पाई। जो एग्रीकल्चर इकोनॉमी है वो किस पे बेस्ड होगी भाई? एक तो आयरन प्लग शेयर पर, जो उस समय जो लोहे का हल बनाया गया था, दूसरा उनके पास बुलक्स वगैरह होनी चाहिए, है ना, बैल होनी चाहिए उस खेत को जोतने के लिए। And could not flourish without the animal husbandry. और ये सब चीज़ें तभी पॉसिबल हो पाएँगी जब आप एनिमल हस्बेंड्री में पार्टिसिपेट करोगे, आप एनिमल हस्बेंड्री करोगे, बिना जानवरों को पाले कोई ना हो जाएँगी ये सब चीज़ें। However the Vedic practice of killing cattle indiscriminately in sacrifice hampered the progress of a new agriculture. लेकिन वैदिक टेक्स्ट के अकॉर्डिंग जो वैदिक रिचुअल्स थे उसमें क्या होता था, बहुत सारे कैटल्स की बलि चढ़ा दी जाती थी और जब कैटल्स की बलि चढ़ाई जाएगी तो आप एग्रीकल्चर में क्या यूज़ करोगे।
The cattle wealth was gradually decimated because the cows and the bullocks were being killed in the course of numerous Vedic sacrifice. अब ये जो ब्राह्मण थे ये रिचुअल और कस्टम्स के नाम पे बहुत सारे जो काउ जो बफेलो थे उनको सेक्रीफाइस करवा दिया करते थे, उनकी बलि वगैरह चढ़वा दिया करते थे, या फिर बोलते थे कि इनसे कोई काम नहीं करवाना है, है ना, या मेनली काउ वगैरह से। तो इस वजह से अब लोगों को तो इस, इस चीज़ से इफेक्ट पड़ने लगा, क्योंकि वो अफेक्ट होने लगे इस चीज़ से, क्योंकि भाई यही तो है उनके जो एग्रीकल्चर में उनका साथ देंगी, उनके लिए काम करेंगी। And the north Vedic tribal people living in on the southern and the eastern fringes of the Magadh also killed the cattle for food. और भी दूसरे नॉन वैदिक ट्राइबल पीपल थे, उन्होंने भी साउथ और ईस्टर्न जो फ्रिंजेस थी वहाँ पर मगध में बहुत सारे कैटल्स को वो मार के अपना खाना बनाते थे। However, if the new agrarian economy was to stabilize, the killing had to be halted. तो इसलिए अगर आप एक नई एग्रीगेरियन अगर इकोनॉमी हमें स्टैब्लिश करनी है, उसको स्टेबलाइज करना है, तो सबसे पहले हमें क्या रोकना पड़ेगा, ये जो कैटल्स की किलिंग हो रही है इनको रोकना पड़ेगा। Around 500 BC, we see the rise of large number of cities in the northeastern India. तो 500 BC के आसपास हम देखेंगे बहुत बड़े-बड़े नंबर में नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया की साइड बड़े-बड़े शहर बसेंगे, ठीक है, जिसमें कौशाम्बी होगा इलाहाबाद के पास, कुशीनगर होगा, वाराणसी होगा, वैशाली होगा, ठीक है, ये सारे एरिया होंगे। ये सब यूपी या बिहार में ये सब इस्टेब्लिश है। चिरान भी है, है ना, तारादी हो गया, ये बोध गया, Pataliputra, Rajgir, Champa. Both Vardhaman and Mahavir and the Gautam Buddha were associated with several of the city. ठीक है, तो ये सभी जो वर-, महावीर थे, जो बुद्धा थे, वो दो, वो दोनों ही इन सिटीज़ से जुड़े हुए थे और उनके जैसी और बहुत सारी सिटीज़ से वो जुड़ गए थे। Many artisan and trader worked who used coin for the first time. ठीक है, बहुत सारे आर्टिशियन और ट्रेडर ने इस समय पे आके, अ, कॉइन्स का यूज़ करना शुरू करा पहली बार। जो अर्लीस्ट कॉइन था, जो सबसे कहते हैं शुरुआत का जो कॉइन था, वो फिफ्थ सेंचुरी के आसपास आया था। और ये क्या था, ये पंच मार्क वैरायटी थी, ठीक है, जैसे कॉइन के ऊपर कुछ पंच, कुछ निशान वगैरह लगा देते तो उस तरह से था ये। They circulated for the first time in the eastern UP and Bihar. और पहली बार जो ये कॉइन था इस तरह का, ये कहाँ पर सर्कुलेट होता है, ये ईस्टर्न यूपी और बिहार में सर्कुलेट होता है। अब जब यूज़ होने लगा कॉइन का, तो नेचुरल सी बात है कि ट्रेड और कॉमर्स बढ़ेगा, है ना। लोगों के पास अगर वो कॉइन आ गया तो वो उसको कहीं और भी ट्रांसफ़र करेंगे, इस वजह से ट्रेड और कॉमर्स दोनों ही बढ़ेंगे। Which added to the importance of Vaishyas. अब यहाँ पर जब ट्रेड बढ़ेगा तो ज़्यादा सबसे ज़्यादा किसको फ़ायदा पहुँचेगा, वैश्यास को पहुँचेगा। In the Brahminical society the Vaishyas as we have noted rank third after the Brahman and the Kshatriya. हम सबको पता है जो वैश्यास हैं उनको थर्ड रैंक मिली थी सोसाइटी में, क्योंकि फर्स्ट रैंक किसकी थी, ब्राह्मण की थी, दूसरी रैंक किसकी थी, क्षत्रियास की, और तीसरी किसकी है, वैश्यास की। They sought a religion that would improve their position. अब कहीं ना कहीं ट्रेड और कॉमर्स के इम्प्रूव होने की वजह से जो उनकी पोजीशन थी वो भी काफ़ी हद तक बेटर होती जा रही थी। Beside the Kshatriyas, the Vaishyas extended generous support to both Mahavir and Gautam Buddha. अब यहाँ तक कि जब वैश्यास की भी कंडीशन अच्छी हो रही है, महावीर और गौतम बुद्ध ये तो दोनों थे ही क्षत्रिय क्लैन से, तो यहाँ पर अब जो वैश्यास थे वो भी चाहते थे कि जो महावीर और जो गौतम बुद्ध है, अ, वो आगे बढ़े और ये जो नए रिलीजन जो लेकर आए हैं इसको लेके वो आगे बढ़े, क्योंकि कहीं ना कहीं इससे फ़ायदा किसको पहुँचा था, वैश्यास को भी फ़ायदा पहुँच रहा था, तो वो क्यों चाहेंगे ये हटे।
The merchant called the Sethis made handsome gift to the Gautam Buddha and his disciple. तो जो मर्चेंट्स होने लगे, जो व्यापारी होने लगे, वो बहुत ही अच्छे खासे जो गिफ्ट थे वो गौतम बुद्ध और उनके जो डिसिपल्स हैं उनको देने लगे। And there were several reason for it, और इसके अलावा भी बहुत रीज़न थे इनको गिफ्ट वगैरह देने के। First, Jainism and Buddhism at the initial stage did not attach any importance to the existing varna system, and second, they preached the gospel of non-violence which would put an end to war between different kingdom and consequently promote trade and commerce. तो देखिए सबसे पहली बात तो ये है, जो जैन धर्म था और जो बौद्ध धर्म था, दोनों ने किसी ने भी वर्ण सिस्टम को सही नहीं बताया, ठीक है। उन्होंने हमेशा जो वर्ण सिस्टम है उसको बिल्कुल अलग रखा अपने धर्म से, है ना। उनके लिए वर्ण सिस्टम जैसी कोई चीज़ होनी ही नहीं चाहिए थी। दूसरी बात है, ये नॉन वायलेंस का साथ देते थे, ठीक है। ये कभी भी हिंसा को प्रमोट नहीं करते, ये बोलते जो भी काम हो शांति से करना चाहिए बिना मार धाड़ के। तो अब जो लोग इनसे जुड़े उनके बीच में वॉर होनी हो गई बंद। अब मान के चलो कोई दो राजा हैं, दो, दो कोई किंग है, वो आके बौद्ध धर्म या जैन धर्म से जुड़ गए। अब वो वहाँ पर क्या सीखेंगे? वो यही तो सीखेंगे कि आपको वॉर नहीं करनी है, तो वापस उन्होंने वॉर करनी बंद कर दी। तो इससे क्या हुआ, थोड़ा शांति फैली। और क्या यहाँ पर एक अच्छा रिजल्ट निकल कर आया, प्रमोट ट्रेड और कॉमर्स, ठीक है। ट्रेड और कॉमर्स इनके टाइम पर बहुत अच्छा हो गया। Third, the Brahmanical law book called the Dharma Sutra decided lending money at an interest and condemned those who lived on the interest, and therefore the Vaishyas who lent money because of growing trade and commerce, uh, were held in low esteem and looked for a better social status. ठीक है। On the other hand, we also notice a strong reaction against various form of private property. देखो अब क्या था, अब यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे थे जिनके पास एक बहुत ही अच्छी खासी प्राइवेट प्रॉपर्टी होती थी, ठीक है। तो यहाँ पर उन लोगों के अगेंस्ट भी एक स्ट्रॉन्ग रिएक्शन दिखाया गया, ठीक है। ये यहाँ पर ब्राह्मणिकल लॉ बुक है, इसको नाम याद रखना कि जो धर्म सूत्र है वो क्या है, वो ब्राह्मण्स की अपनी खुद की लॉ बुक है जिसमें उन्होंने अपने हिसाब से बातें लिखी हुई हैं, ठीक है। और इस बुक में बताया हुआ था कि आ, क्या बताया हुआ था, जो मनी होती है, ठीक है ना, उसको इंटरेस्ट जो लोग इंटरेस्ट पे देते हैं लेते हैं उनके बारे में बताया हुआ था। और यहाँ पर जो लोग इंटरेस्ट पर रहते हैं, मतलब ये है कि हमने मान के चलो हमने कुछ पैसा लिया है, मतलब जो लोग वो होते हैं ना ब्याज देते हैं कि भाई तुम इतने पैसे मुझे दो और फिर अगर तुम मुझे वापस करोगे तो तुम्हें मुझे इसका ब्याज लगा के देना पड़ेगा, इंटरेस्ट लगा के देना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो ब्राह्मणिकल जो लॉ बुक थी वो ऐसे लोगों की क्या करती थी, कंडेम करती थी, उनकी निंदा करती थी। अब जो वैश्याज है, जो व्यापारी वगैरह है, उनका तो भाई ये सब काम पड़ता ही रहता है, तो यहाँ पर उनको अच्छी नज़रों से नहीं देखा जाने लगा। तो इसलिए जो एक वैश्याज का रीज़न ये भी था कि उन्होंने उनका जो इंटरेस्ट था वो वर्ण सिस्टम में से किस तरफ आने लगा, वो Jainism और बौद्ध की तरफ आने लगा। Okay, old fashion people did not like the use and the accumulation of coin made certainly of silver and copper, possibly of gold, and they disliked the new dwelling and the cloth, new luxurious system of transport, and disliked war and violence, uh, war and violence. ठीक है, The new form of property created social inequalities and cause misery and suffering to the mass of the ordinary people. तो वही होता है कि किसी के पास कुछ नहीं है और किसी के पास नहीं बहुत भर भर के चीज़ें रखी हुई हैं जिसका उसकी उसको ज़रूरत भी नहीं है। तो यहाँ पर क्या होगा, एक के पास तो बहुत सारी चीज़ें हो जाएंगी, वो उनको यूज़ भी नहीं कर रहा है, और दूसरा सफ़र कर रहा है कि उसके पास कुछ भी नहीं है, ठीक है। और ख़ासकर ये चीज़ें किसके साथ होती थी, जो ऑर्डिनरी पीपल थे, उनके पास खाने तक के लिए नहीं होते थे, और जो बड़े लोग हैं, है ना, उनके पास भर भर के चीज़ें स्टोर पड़ी हुई हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ी सोशल इनइक्वालिटी थी उस टाइम पे हमारी सोसाइटी में। Common people yearn to return to a primitive lifestyle, to the ascetic ideal, but dispensed with the new form of property and the new style of life. अब यहाँ पर जब जैन और बौद्ध धर्म आता है तो जो कॉमन पीपल होता है उनकी लाइफ में एक बहुत ही बड़ा चेंज आता है, ठीक है। और वो चेंज क्यों आता है? जैन धर्म और बौद्ध धर्म की वजह से। अब देखते हैं वो चेंज क्या थे, प्रॉपर्टी को लेके और लाइफ को लेके चेंज आते हैं। Both Jainism and Buddhism propounded simple and Puritan and ascetic living. जो जैन और बौद्ध थे वो हमेशा ये चाहते थे कि जो आपका जीवन होना चाहिए वो बहुत ही सादा, प्योर है ना, और वो सन्यासी टाइप वाला जो जीवन होता है ना, वो वैसा जीवन हमें जीना चाहिए। जो बुद्धिस्ट और जो जैन मॉन्क थे वो क्या करते थे, वो, अ, वो बोलते थे कि हमें ना फालतू चीज़ें रखनी ही नहीं अपनी लाइफ में, ठीक है। Were not permitted to touch the gold and silver, और हमें साथ में जो गोल्ड और सिल्वर है उसको भी टच नहीं करना क्योंकि हमें उसकी क्या ज़रूरत है। They were not allowed to accept only as much from their patron as was sufficient to keep body and the soul together. कि हमारा काम क्या है कि है ना, कि हमें क्या करना है, अपनी जो बॉडी और जो सोल है वो दोनों को एक साथ रख सके, बस हमें इतना सफिशिएंट चीज़ें चाहिए कि मतलब जितना हम जिंदा रह सके उतना आप रखो, इससे ज़्यादा फालतू कुछ मत रखो। ऐशो आराम वाली चीज़ होती है ना, सब कुछ त्याग दो। Therefore rebelled against the material advantage stemming for the new lifestyle of the Gangetic Basin. In the other word, we find the same kind of reaction against changes in the material life in the mid-Gangetic plain in the 6th and the 5th centuries. तो इनकी इन्हीं बातों को सुन के बहुत सारे चेंजेस आते हैं मिड गैंगेटिक प्लेन वाला जो एरिया होता है वहाँ पर, and occurred against the changes brought about the industrial revolution of modern time. As with the coming of the Industrial Revolution, many people yearned for return to a pre-mechanic age lifestyle. So in ancient time, people yearned for return to a pre-Iron Age style of life. जैसे कि आजकल होता है ना, जब कोई बहुत ज़्यादा कोई बड़ी फैक्ट्री लग जाती है तो लोग ये बोलते हैं कि नहीं इससे तो पॉल्यूशन होगा, ये होगा, वो होगा, और वो कहते हैं कि पहले वाला टाइम ही सही था। तो यहाँ पर भी वही चीज़ें होती हैं। यहाँ पर कहीं ना कहीं जो लोग थे वो अपने दुखों से परेशान थे कि हमारे पास ये नहीं है, वो नहीं है, लेकिन जो जैन और जो बौद्ध धर्म होता है वो उनको एक ऐसा रास्ता दिखाता है कि आप इन चीज़ों के बिना भी रह सकते हो और इन सब चीज़ों के बिना भी जीवन में बहुत सुख है, इस तरह से। अब बात करते हैं पहले जैन धर्म की, जो उसकी जो शुरुआत है वो किसने की थी, अ, वैसे तो ऋषभ देव ने की थी, इसमें तीर्थंकर आए हैं बहुत सारे, लेकिन जो इसको पहचान दिलाई है वो किसने दिलवाई है, महावीर ने दिलवाई है। तो जो जैन थे वो क्या बिलीव करते थे, that most important religious teacher, इस पर सबसे पहले तो वो देखते हैं कि इसके सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट टीचर रही हैं वो रही हैं महावीर, ठीक है। महावीर से पहले जो Mahavir had 23 predecessor who were Tirthankar, ठीक है। तो इनको ऐसे था पहले कि जो महावीर थे उनसे पहले भी बहुत सारे जो, अ, गुरु हैं वो रह चुके थे, टीचर रह चुके थे, और यहाँ पर टीचर को बोलते हैं तीर्थंकर, ठीक है। तो महावीर भी एक तीर्थंकर थे।
If Mahavir is taken as the last और the twenty fourth Tirthankara, Mahavir से पहले तेईस तीर्थंकर ऑलरेडी थे और जो महावीर थे वो चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर थे। The origin of Jainism would go back to the ninth century BC. जो Jainism का अगर हम ओरिजिन देखें तो वो नाइन्थ सेंचुरी बीसी में हो चुका था। Some Jains believe that the Rishabh Dev was the first Tirthankara. सब जो जैन है वो ऐसा मानते हैं कि जो ऋषभ देव है वो पहले तीर्थंकर थे और टीचर थे Jainism के, ठीक है, जो किससे जुड़े हुए थे? अयोध्या से जुड़े हुए थे 500 बीसी के around. Most Tirthankara up to fifteenth was suppose to have been born in the eastern UP, और उसके बाद आ, उनका जो जन्म वगैरह बता रखा है UP Bihar. But their historicity is extremely doubtful, लेकिन किसी को सही से नहीं पता, काफ़ी ज़्यादा डाउटफुल है कि कहाँ बाकी में इनका जन्म हुआ था। No part of the mid Gangetic basin plain was settled on any scale until the fifth century BC. Evidently the mythology of the Tirthankara most of were born in the mid Gangetic basin, क्योंकि जो एरिया बताते हैं कहते हैं कि उस समय तो वो एरिया पूरी तरह सेटल भी नहीं हो पाया था, तो वहाँ ये कैसे पैदा हो गए, ठीक है, तो वो इसलिए बहुत ज़्यादा डाउटफुल है कि कहाँ पर इनका सही में जन्म हुआ था। The earliest important teaching of Jainism are attributed to Parshvanath. कहते हैं जो असली जो टीचिंग वगैरह जो स्टार्ट हुई हैं वो किन्होंने शुरू करी है? पार्श्वनाथ में। जो पार्श्वनाथ थे वो कौन थे? वो ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर थे। तो हमें जो ज़्यादा याद रखना है वो हमें फर्स्ट याद रखने हैं, फिर हमें जो महावीर है वो चौबीसवें क्योंकि वो आखिरी थे, और उनसे पहले तेईसवें पार्श्वनाथ थे, ठीक है। Who hailed from Banaras and abandoned, uh, abandoned royal life and become an ascetic. तो ये कहाँ से थे? ये बनारस से थे और इन्होंने अपनी जो रॉयल लाइफ थी, जो राजा वाली जो ज़िंदगी थी, उसको त्याग कर और बिल्कुल संन्यासी बन गए थे सब चीज़ें छोड़कर। It was his spiritual successor Vardhaman Mahavir who was the real founder of Jainism, ठीक है। और फिर इन्हीं के जो आगे सक्सेसर जो निकल कर आते हैं, इन्हीं के शिष्य कौन होते हैं? जो वर्धमान महावीर होते हैं। और जो महावीर हैं उनको रियल फाउंडर कहा जाता है जैन धर्म का, ठीक है। जो महावीर है उनको रियल फाउंडर बताया जाता है। It is difficult to fix the exact date, uh, date of the birth and the death of the great reformer Vardhaman Mahavir and Gautam Buddha. इनकी अगर हम एग्जैक्ट डेट की बात करें कि इनकी बर्थ की और डेथ जो डेथ है उसकी एग्जैक्ट जो डेट है वो क्या है, तो वो किसी को नहीं पता है सही तरीके से कि दोनों की डेट ऑफ बर्थ क्या है। अकॉर्डिंग टू वन ट्रेडिशन जो वर्धमान महावीर हैं बताया जाता है कि उनका जन्म 540 बीसी में हुआ था वैशाली में, ठीक है। और जो which is counter minus with the Basar in the Vaishali district of the north Bihar, जो कहाँ पर है? बिहार में जो वैशाली जो जगह है वहाँ पर इनका जन्म बताया गया 540 में। इनके जो फादर थे उनका नाम था सिद्धार्थ, ठीक है, जो बहुत ही फेमस क्षत्रिय क्लैन के हेड थे, और जो उनकी मदर थी वो थी त्रिशला, ठीक है। जो त्रिशला कौन थी उस समय? जो लिच्छवी चीफ थे चेतक, ठीक है, जो लिच्छवी क्लैन था उसमें जो चेतक थे उनकी बहन थी। Whose daughter was married to Bimbisara. तो जो चेतक की जो बहन थी त्रिशला, उसकी शादी तो हुई थी सिद्धार्थ से, ठीक है, और सिद्धार्थ किसके फादर थे? महावीर के। और जो चेतक की जो डॉटर थी उसकी शादी हुई थी बिंबिसार से। बिंबिसार कौन थे? जो मगध में जिनकी हरियंक डायनेस्टी थी, ठीक है।
Mahavir family was connected with the royal family of Magadha. तो जैसे बताया जो महावीर की फैमिली थी वो किन से जुड़ी हुई थी? जो मगध की रॉयल फैमिली थी, मतलब जो बिंबिसार की डायनेस्टी थी उससे। तो इनके काफ़ी हाई कनेक्शन थे। तो made it easy for him to approach princes and noble in the course of his mission. तो कहीं ना कहीं इनके लिए थोड़ा ईजी था इसलिए कि ये प्रिंस और जो नोबल्स हैं उनका सपोर्ट इनको मिलके इनका जो मिशन था वो काफ़ी जल्दी सक्सेसफुल हो गया, ठीक है। Mahavir led the life of householder but in his quest for the truth he abandoned the world at the age of thirty. देखिए तीस साल की उम्र से पहले ये भी एक सिंपल लाइफ जी रहे थे, ठीक है, अपने घर परिवार के साथ, लेकिन तीस की जो एज होती है वो एज में ये सच की तलाश में ये अपना सब कुछ त्याग कर और at the age of thirty अपने घर को छोड़ देते हैं और एक संन्यासी, एक तपस्वी वाला जीवन जीते हैं। कम से कम बारह सालों तक ये एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं, not staying over a day. यहाँ तक ये एक दिन भी कहीं ऐसे रुकते हैं कि आज मैं यहाँ रुक जाऊँ, वो कंटिन्यूसली ये चलते रहते हैं विलेज, ठीक है, और कभी five days in a town, मतलब किसी भी गांव में पाँच दिन से ज़्यादा नहीं रुकते हैं ये। And during the course of his long journey of twelve years it said he never change his cloth, कि बारह साल की जर्नी में इन्होंने कभी अपने कपड़े नहीं बदले, बल्कि अपना जो भी था वो सब त्याग दिया। And all together at the age of forty two he attain omniscience Kaivalya, और फोर्टी टू की एज में फाइनली इनको केवल्य प्राप्त हो गया। केवल्य मतलब कि इनको जिस सच की तलाश में निकले थे उस सच की इनको, इनको प्राप्त हो गया वो, ठीक है, जो ज्ञान प्राप्ति थी इनका इनलाइटमेंट हो गया, ये बोल दो। तो यहाँ पर इस चीज़ को कहा गया केवल्य। जब इनको जिस ट्रुथ की तलाश में ये निकले थे, जब वो अपने उस मिशन में, अ, कामयाब हो गए थे, तो उस टाइम को बोला गया Kaivalya. Okay, he conquered misery और the happiness, इन्होंने खुशी दुख है ना, कहते हैं कि सब पे जीत पा ली थी। Because of this conquest he known as the Mahavira, ठीक है, the great hero और द जन। तो मतलब इस जब इनको ये नाम मिला था महावीरा, जिसका मतलब होता है the great hero, that is the conqueror and his follower are not the Jain, और इनके फॉलोवर्स को क्या कहा गया, जैन्स। इन्होंने अपना जो धर्म है, रिलीजन है, ठीक है, उसको फैलाया पूरे तीस सालों तक, और अपना मिशन ये लेके कौशल, मगध, मिथिला, चंपा, एल्सवेयर, ये सारी जगह ये गए। और इनकी डेथ होती है at the age of seventy two four sixty eight B C में, और कहाँ पर होती है, पावापुरी, ठीक है, जो मॉडर्न राजगीर है ना, उस समय इसको पावागिरी बोला जाता था, तो यहाँ पर इनका, इनकी डेथ हो गई थी। According to another tradition he passed away in the five twenty seven B C. अगर दूसरे ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग देखें तो वो इनकी जो डेथ है वो five twenty seven B C के अराउंड हुई थी, है ना, लेकिन जो आर्कियोलॉजी है वो उस चीज़ को सपोर्ट नहीं करती है। The town and the other settlement which he was associated did not come into existence, क्योंकि जितनी भी जगहों के मैंने आपको नाम बताए वो अगर हम इस ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग देखें कि ये फाइव ट्वेंटी सेवन बी सी में इनकी डेथ हो गई थी, तो यहाँ पर तो ये इनमें से कोई भी सिटी थी नहीं उस समय, जो सिटी हम इनके नाम से जोड़ रहे हैं हमने ऊपर पढ़ी, तो इसीलिए इसको वो लोग गलत मानते हैं। अब देख लीजिए डॉक्टराइंस ऑफ Jainism, इसके जो Jainism है वो किन चीज़ों पर टिका हुआ था।
तो ये पांच चीज़ के बारे में बात करता था कि सबसे पहले तो हमें क्या नहीं करना, वॉयलेंस नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, चोरी नहीं करनी, ठीक है, और कोई भी चीज़ ऐसा नहीं है कि हमने इकट्ठा किए जा रहे हैं, ठीक है, जिसकी ज़रूरत नहीं उसे भी इकट्ठा किए जा रहे हैं, तो वो चीज़ें नहीं करनी। और हमें क्या करना है, ब्रह्मचर्य का पालन करना है। ये पांच चीज़ें जो इन्होंने बताई, जो चार चीज़ें थी वो तो पहले से चलती आ रही थी, लेकिन जो पांचवा जो, अ, डॉक्टराइन था इसमें वो महावीर ने जोड़ा था। और पांचवा डॉक्टराइन क्या था कि हमें ब्रह्मचर्य का पालन करना है। और ये पूछा जाता है कि जो फिफ्थ डॉक्टराइन है वो किसने ऐड की थी, तो वो की थी महावीर ने, ठीक है। और जो अदर फोर थी वो पहले से जो टीचर आ रहे थे उन टीचर की थी। Jainism attach the utmost importance to ahimsa और the non injury to living beings. Jain धर्म का कहना ये था कि आपको, अ, जो अहिंसा है उसको फॉलो करना है और किसी को भी आपको किसी भी जिंदा चीज़ को, लिविंग बीइंग को आपको कोई भी इंजरी नहीं करनी है, कोई भी आपको उसे दुख नहीं पहुंचाना है, मतलब, अ, ऐसा चोट नहीं पहुंचानी है आपको उसको, ठीक है। जो जैन किंग थे, uh, ordered the execution of person guilty of killing animal and although Parshva and Mahavir predecessor has asked the follower to cover the upper and the lower portion of their body and Mahavir asked them to discard their clothing together. अब देखिए जो उस समय जो राजा वगैरह थे जिन्होंने जैन धर्म को फॉलो करना शुरू कर दिया था, उन्होंने अपने राज्य में क्या बोल दिया कि कोई किसी एनिमल को नहीं मारेगा, ठीक है ना, और, और अगर कोई मारता भी है तो उसको नहीं छोड़ा जाएगा, उसको पनिशमेंट दिया जाएगा, उसको जेल में डाल दिया जाएगा अगर कोई किसी एनिमल को मारता हुआ दिखाई दिया। देखो जो पार्श्वनाथ थे, जो इनसे पहले जो उनके गुरु वगैरह थे, वो अभी तक, अ, एक जो कपड़े थे को धारण करते थे, ठीक है ना, वो क्लोथ वगैरह यूज़ करते थे। लेकिन महावीर ने क्या कहा, उन्होंने कहा कि जो क्लोथिंग है उसको भी हमें क्या कर देना, डिस्कार्ड कर देना, हमें किसी चीज़ की कोई मोह माया रखनी ही नहीं है। तो इन्होंने कपड़ों को भी त्याग दिया था। Mahavir asked his follower to lead a more austere life and because of this in later time Jainism split into two sect, ठीक है। और बाद में चल के देखिए होता क्या है, जो जैन धर्म है उनके जो लोग होते हैं, उनके जो आइडियोलॉजी होती है उसमें कुछ मतभेद हो जाते हैं और इस वजह से जो जैन धर्म होता है वो दो सेक्ट्स में डिवाइड हो जाता है। एक होता है श्वेतांबर और दूसरा होता है दिगंबर। श्वेतांबर वो थे जो सफ़ेद कपड़ा धारण करके रखते थे और दिगंबर थे जो किसी भी तरह का कोई कपड़े नहीं पहनते थे, ठीक है ना, उन्होंने कपड़ों को भी त्याग दिया था। समझ गए आप। तो जैन धर्म दो सेक्ट में स्प्लिट हो गया था, श्वेतांबर और Digambar. Jain recognise the existence of the god but place them lower than the Jin, ठीक है। तो जो जैन धर्म था वो रिकॉग्नाइज करता था जो गॉड है उसके एग्जिस्टेंस को, लेकिन वो उसको, अ, जिन से लोअर मानता था, ठीक है, मतलब उसको कम समझता था कि ठीक है भगवान है उसके एग्जिस्टेंस से वो मानता था, लेकिन अपना जो जिन है उससे ज़्यादा वो नहीं मानता था। Did not condemn the varna system as Buddhism did, और ना कभी इसने कंडेम करा उसकी जो बौद्ध धर्म, सॉरी जो वर्ण सिस्टम था हिंदू कास्ट में, उस चीज़ को कभी इन्होंने कंडेम भी नहीं करा, उस, उसके बारे में कुछ नहीं कहा, ना उसकी निंदा वगैरह करी। लेकिन जो बौद्ध धर्म था वो उनके वर्ण सिस्टम के बिल्कुल खिलाफ था।
महावीर के according a person is born in a high or in a lower varna as a consequence of his sin committed or virtues acquired by him in his previous birth. तो महावीर के अकॉर्डिंग ऐसा कहा गया कि जो किसी भी इंसान को जो किसी भी वर्ण में जो हाई और जो लोअर पोजीशन जो मिलती है वो मिलती है उसके पाप पुण्य के हिसाब पे जो वो पिछले जन्म में कर कर आया था। Mahavir look for a human values even in the Chandal, ठीक है। In his opinion by leading pure and meritorious life member of the lower caste can achieve the liberation. उनका मानना यही था कि अगर कोई प्योर और अगर मेरिटियस लाइफ जीता है, ठीक है ना, अपने आप को प्योर कर लेता है, तो जो लोअर कास्ट के जो लोग हैं ना उनको भी क्या मिलेगा, वो भी क्या अचीव कर लेंगे, लिबरेशन अचीव कर लेंगे, ठीक है। Jains principally aim at the attainment of the freedom from the worldly bond. उनका कहना ये था कि आप दुनिया के जितने भी बॉन्ड्स हैं उस सबको से फ्री हो जाओ, ठीक है। आप सोचो ही मत कि आप कौन से उसमें हो, कास्ट में हो, कौन से में नहीं हो, बिल्कुल आप एकदम सारे जो बॉन्ड्स हैं वो उनसे तोड़ लो। कोई भी रिचुअल आपके लिए ज़रूरी नहीं है, आपके लिबरेशन के लिए कोई भी रिचुअल ज़रूरी नहीं है। It can be obtain through right knowledge. इसके लिए ये आपको कैसे ऑब्टेन होगा, ये आपको राइट नॉलेज से ऑब्टेन होगा, राइट फेथ है ना, और राइट एक्शन। और ये जो तीन जो मैंने आपको बताया, राइट नॉलेज, राइट फेथ और राइट एक्शन, ये तीन त्रिरत्न कहे जाते हैं Jainism के, ठीक है। ये वो ये तीन चीज़ों को फॉलो करने के लिए बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आता है कि थ्री रतन मतलब त्रिरत्न ऑफ Jainism क्या है या थ्री ज्वेल्स ऑफ Jainism क्या है, तो आप याद रखोगे राइट नॉलेज, राइट फेथ और right action. Okay. Jains prohibited the practice of war. तो जैन था वो कम्प्लीटली इस बात से मना करता था कि आपको किसी भी तरह की कोई वॉर नहीं करनी है। एग्रीकल्चर में भी आप, जो उनके जो फॉलोवर्स थे वो एग्रीकल्चर में भी इन्वॉल्व नहीं हो पाते थे, क्योंकि ये था कि जो अगर आप खेती बाड़ी कर रहे हो तो वहाँ पर कुछ इंसेक्ट वगैरह होते हैं, कुछ अर्थवॉर्म है, अगर आप खेती करोगे वहाँ पर हल चलाओगे तो कुछ ना कुछ मर ही जाएँगे, है ना। तो बहुत सारे फॉलोवर उनके ऐसे थे कि जो जैन धर्म को सपोर्ट करते थे, लेकिन वो कभी तरह से पूरी तरह से जैन धर्म को उन्होंने नहीं अडॉप्ट किया, क्योंकि वो कोई पीजेंट थे, है ना, या फिर कोई कुछ भी मतलब जो ऐसा काम करते थे जिसमें थोड़ा बहुत जो किलिंग वगैरह वो चलती थी। Eventually the Jain principally confined themselves to trade and the mercantile activities. तो ज़्यादातर ये किसको सपोर्ट करते थे, ट्रेड को, है ना, जो ट्रेड वगैरह उसको सपोर्ट करते थे। तो ये भी एक रीज़न था कि जैन धर्म से लोग उतना नहीं जुड़ पाए जितना कि जो बौद्ध धर्म है उससे लोग बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुए और उसमें बहुत ज़्यादा जुड़े भी, क्योंकि जो जो बौद्ध धर्म था वो हमेशा एक जो होता है ना मध्य मार्ग उसको बताता था कि आप वो फॉलो करो ना, तो बहुत ज़्यादा आपको एकदम से हार्श होने की ज़रूरत है ना, बहुत ज़्यादा एकदम से ये है कि आपने बिल्कुल ही खुले हाथ ऐसे कुछ कुछ खर कर खर्च कर रहे हो या किसी को मार रहे हो, पीट रहे हो, ये नहीं करना आपको। आपको एक सिंपल लाइफ के लिए आपको एक मध्य मार्ग चुनना है, एक बीच का रास्ता देखना है। लेकिन यहाँ पर जो जैन धर्म थे इनके रूल्स बड़े टाइट थे कि आपको बिल्कुल भी कुछ नहीं मारना है। तो ये सब काम जो पीजेंट फार्मर्स है वो उनके साथ कभी जुड़ ही नहीं पाए।
अब जो जैन धर्म है उसका स्प्रेड कैसे होता है? जो महावीर थे organized an order of his follower that admitted both man and women. तो इन्होंने अपने फॉलोवर्स में मैन भी थे और वुमेन भी थी। इन्होंने अपने टीचिंग्स लोगों को बताई और कौन सी लैंग्वेज में बताई? प्राकृतिक लैंग्वेज में बताई। प्राकृतिक लैंग्वेज चुनने का जो एडवांटेज थी वो ये थी क्योंकि उस समय जो कॉमन पीपल थे वो या तो प्राकृतिक लैंग्वेज बोलते थे या पाली लैंग्वेज बोलते थे। इन्होंने प्राकृतिक जो प्राकृतिक है उस लैंग्वेज को चूज़ किया क्योंकि उस समय जो कोर्ट वगैरह है वहाँ पर संस्कृत लैंग्वेज यूज़ होती थी, लेकिन संस्कृत लैंग्वेज उस समय सीखने का या बोलने का अधिकार सभी वर्णों को नहीं था और जब लोगों को उस लैंग्वेज के बारे में नॉलेज ही नहीं है तो उसमें कन्वर्स करके कोई फ़ायदा भी नहीं है। तो उन्होंने उस लैंग्वेज को चुना जो कॉमन पीपल के बीच में, क्योंकि दिक्कतें भी ज़्यादातर इस टाइम पे जो कॉमन पीपल थे, गरीब लोग थे, उन्हीं को हो रही थी। It is said that his follower number is fourteen thousand which is not a large figure. इनके जो फॉलोवर्स थे वो उस समय चौदह हज़ार थे, जो कोई बहुत ज़्यादा नहीं थे। Jainism did not very clearly differentiate itself from the Brahminical religion. It failed to attract the masses. इनकी बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो ब्राह्मणिकल जो रिलीजन था उससे मिलती थी, जैसे कि वही वाला है कि जो वर्ण है वो इंसान को उसके पिछले अच्छे और बुरे कर्मों के आधार पर उसको स्टेटस दिलाता है, तो यही चीज़ें ब्राह्मण बोलते थे। तो कभी भी ये अपने आप को पूरी तरह से क्लियरली डिफाइन नहीं कर पाए ब्राह्मण से अलग हटके, तो इसलिए बहुत सारे जो लोग थे वो इनसे कभी जुड़ ही नहीं पाए। Despite this, Jainism gradually spread into South and the West India where the Brahminical religion was weak. ठीक है, तो Jainism ग्रेजुअली कहाँ पर वो हुआ, जो स्प्रेड था साउथ और वेस्ट इंडिया में, जहाँ पर जो ब्राह्मणिकल रीजन था वो थोड़ा वीक था। And according to late tradition the spread of Jainism in Karnataka is attributed to Chandragupta Maurya. और बाद में जो कर्नाटका है वहाँ पर भी जो Jainism है वो फैला, लेकिन इसका जो श्रेय जाता है वो जाता है चंद्रगुप्त मौर्य को, जो मौर्य डायनेस्टी के रूलर थे। इन्होंने भी जैन धर्म को अपना लिया था, लेकिन अपने आखिरी कुछ दिनों में ये जो कर्नाटका है वहाँ के जंगलों में चले गए थे। तो अब वो ये जब कोई किंग उस चीज़ को फॉलो करेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि वो चीज़ ज़्यादा लोगों की नज़रों में आएगी, वो चीज़ ज़्यादा हाईलाइट हो जाएगी। The emperor become a Jain and give up his throne. तो यहाँ पर जो चंद्रगुप्त मौर्य थे वो जैन बन गए थे और जैन बनते ही उन्होंने अपने थ्रोन को त्याग दिया था और अपनी जो बची कुछ जो लाइफ थी वो इन्होंने कर्नाटका में ही बिताई और बिल्कुल एक तपस्वी जैन बन के। But this tradition is not corroborated by any other source. ठीक है, ज़्यादा लोगों ने इसमें तब भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया कि किसी और चीज़ से ये नहीं जुड़ी, जुड़ी मतलब ये जो जैन धर्म है। The second cause क्या था इसके स्प्रेड होने का साउथ इंडिया में? ग्रेट फेमाइन आ गया था मगध में। जो मगध था वहाँ पर एक बहुत बड़ा फेमाइन आ गया था, ठीक है, एक काफ़ी बुरी हालत हो गई थी वहाँ पर। और यहाँ पर Magadh 200 years after the Mahavir death. और अभी आप ये मत सोचो कि इस टाइम पे भी महावीर थे, महावीर की डेथ के 200 साल बाद की बात है ये, मतलब अब तक भी जो जैन धर्म था वो था वहाँ पर, लेकिन यहाँ पर मगध में क्या गया था, एक बहुत बड़ा ग्रेट फेमाइन आ गया था। अब इस फेमाइन की वजह से क्या हुआ था, लोगों के पास वहाँ पर इतनी सोर्स नहीं बची थी मगध में कि वो इतने सारे लोग अभी भी वैसे जैसे पहले रहते वैसे वहाँ पर रह पाए। तो कुछ लोगों ने क्या सोचा कि हम क्या करते हैं, हम साउथ चले जाते हैं, क्योंकि मगध कहाँ है, बिहार में है, जो बिहार जो मगध नॉर्थ में है, जो बिहार वाला पार्ट है।
The famine lasted for twelve year और ये फेमाइन पूरे बारह सालों तक रहा। In order to protect themselves many Jains migrated to the south under the leadership of Bhadrabahu. तो बहुत सारे जैन अपने प्रोटेक्शन के लिए कहाँ पर माइग्रेट कर गए? वो साउथ में चले गए। और इनके लीडर कौन थे उस समय? भद्रबाहु थे। Though the rest of them stayed back in the Magadha under the leadership of Sthal Sthalbahu. और जो लोग यहीं पर थे, है ना, मगध में ही थे, उनके लीडर कौन थे? स्थलबाहु थे, ठीक है। जो साउथ में चले गए जैन, कुछ कुछ जैन जो साउथ में चले गए उनके लीडर भद्रबाहु थे, और जो यहीं पर रह गए थे मगध में उनके लीडर स्थलबाहु थे। The emigrants Jain spread Jainism in the South India. अब जो लोग भद्रबाहु के साथ साउथ में चले गए उन्होंने वहाँ पर साउथ इंडिया में जैन धर्म को फैला दिया। अब जब फेमाइन का एंड आ गया, अब वापस से वो जो लोग साउथ इंडिया गए थे भद्रबाहु की लीडरशिप में, वो वापस से कहाँ गए? मगध में आ गए। और यहाँ पर देखा तो अब मगध वालों में और जो साउथ इंडिया से लौट कर आए उनमें, अब उनके में काफ़ी आ गए डिफरेंसेस, ठीक है, उनकी सोच में काफ़ी चेंज आ गया, क्योंकि बारह सालों में देखो सोच बदल ही जाती है। Those who return from the south claim that even during the famine they had strictly observe the religious rules, ठीक है। अब देखिए जो साउथ इंडिया से आए उन्होंने क्या कहा कि हमने ऐसी फेमाइन से भी हम यहाँ से निकले, वहाँ पर दोबारा सेटल हुए साउथ में जाके, उसके बाद भी हमने स्ट्रिक्टली जो हमारे रिलीजियस के रूल्स हैं वो हमने सारे फॉलो करे, ठीक है। They allege too that the Jain ascetic living in the Magadha had violated those rule. और उन्होंने क्या एलिगेशन लगाए कि जो मगध में जो रह रहे हैं, जो मगध में जो जैन है, इन्होंने क्या करा, इन्होंने रूल्स को तोड़ दिया, ठीक है। In order to sort out these differences to compile the principal teaching of Jainism, a council was covered in the Pataliputra. अब देखो, अब दोनों में मतभेद हो गए, साउथ वाले कह रहे हैं नॉर्थ वालों ने रूल्स तोड़े और नॉर्थ वालों पे नाम लगाया जा रहा है। अब इस वजह से बहुत ज़्यादा दोनों के बीच में डिफरेंसेस आ गए और इन डिफरेंसेस को ख़त्म करने के लिए, इसको वापस से एक तरह से सब चीज़ों को जानने के लिए एक काउंसिल रखी गई। और ये काउंसिल कहाँ पर रखी गई? पाटलिपुत्र में, जो मॉडर्न आपका पटना है, Bihar. But the Jain who had return from the south boycotted it. लेकिन जो जैन जो साउथ इंडिया से वापस आए थे उन्होंने इस काउंसिल को बॉयकॉट कर दिया और उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया इनके कि इस काउंसिल में जो भी डिसीजन लिया जाएगा हम उसको एक्सेप्ट नहीं करेंगे। From now onward the southern began to be called Digambar and the Magadhian called Shwetambar, ठीक है। और यहीं से जो लोग साउथ में थे, जो जैन साउथ साउथ में चले गए थे उनको कहा गया दिगंबर, और जो यहाँ मगध में रह गए थे उनको बोला गया श्वेताम जो श्वेतांबर थे, ठीक है। The tradition that refer to drought as the cause led to later period and consider doubtful. कुछ कहते हैं कि वहाँ पर सूखा वगैरह पड़ गया था, लेकिन ये भी चीज़ डाउटफुल है। It is however beyond doubt that the Jain were divided into two sects, कि जो जैन थे वो दो सेक्ट में डिवाइड हो गए थे, यहाँ पर इतनी बात क्लियर है। But epigraphic evidence of the spread of Jainism Karnataka is not clear.
In subsequent century, especially after the fifth century, numerous Jain monastic establishment, ठीक है, उसके बाद देखा गया है कि फिफ्थ सेंचुरी के आसपास बहुत सारे जो मोनास्टिक है, जो मठ वगैरह है, वो स्टैब्लिश किए गए कर्नाटका वगैरह में, ठीक है, जो आपको मिलते हैं। तो वो उस चीज़ की कहीं ना कहीं गारंटी है कि किंग ने वहाँ पर उनको कोई लैंड वगैरह प्रोवाइड की गई होगी, तभी वहाँ पर इस तरह से कोई विहार वगैरह बनते थे मॉन्क्स को रहने के लिए। तो आप समझ गए, दिगंबर श्वेतांबर दोनों की जो आइडियोलॉजी थी उसमें फ़र्क आ गया था। दिगंबर कौन थे जो साउथ में चले गए थे, श्वेतांबर कौन थे जो मगध में रह गए थे। श्वेतांबर ने जो सफ़ेद कपड़ा है उसको पहनना शुरू कर दिया था, लेकिन दिगंबर वो अभी भी बिना कपड़ों के रहते थे। अब जो Jainism था वो कहाँ पहुँच गया, स्प्रेड होता होता वो कलिंग में भी पहुँच गया। कलिंग कहाँ है? उड़ीसा में, हम सब जानते हैं, फोर्थ सेंचुरी में। और फर्स्ट जो फर्स्ट सेंचुरी है, it enjoy the patronage of the Kalinga king Kharavela. जो खारवेल किंग था कलिंग का, उसने बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया है जैन धर्म को। वो had defeated the princes of Andhra and the Magadha, और इसने जो प्रिंस थे आंध्र के और मगधा के उनको भी डिफीट कर दिया था। In the second and the first century it also seem to have reach the southern district of Tamil Nadu. अब ये स्प्रेड होता होता तमिलनाडु तक पहुंच गया, ठीक है, और उसके बाद फिर मालवा, गुजरात, राजस्थान, ठीक है, ये सारी जगह पहुंच गया ये। और काफ़ी ज़्यादा ट्रेड और जो मर्चेंट्स वगैरह थे उन्होंने काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेशन दिखाया जैन धर्म में। Although Jainism did not win as much as state patronage as the Buddhism, हालांकि कितना भी फल फूल रहा था देखा जाए तो, लेकिन जो पैट्रोनेज जो बौद्ध धर्म है उसको मिला वो जैन को नहीं मिला। I did not spread very rapidly in the early time, और शुरुआत में तो जो जैन धर्म था वो बिल्कुल भी स्प्रेड नहीं हुआ था। It still retain its old in the areas where it is spread. वो मतलब ये होता कि जैसे वो पुराने टाइम पे था वो बस उतना ही था या उसे थोड़ा बहुत था, लेकिन ये ज़्यादा जो जितना भी और जो ज़्यादा फैला ये भी महावीर के बाद ही फैलना शुरू हुआ था, ठीक है। और on the other hand Buddhist virtually disappeared from the India subcontinent. और उसके बाद भी आप देखो जो बौद्ध धर्म है वो बहुत ज़्यादा फैलता है, है ना, वो ना केवल सिर्फ हमारे देश में बल्कि हमारे देश से बाहर भी वो विदेशों में माना जाता है। लेकिन उसके बाद भी धीरे धीरे जो बौद्ध धर्म है वो इंडिया से ही साफ हो गया बिल्कुल, है ना, कि अब बौद्ध धर्म को मानने वाले भारत में बहुत कम रह गए। कॉन्ट्रीब्यूशन देखते हैं जैन धर्म का कॉन्ट्रीब्यूशन क्या है। तो Jainism made the first serious attempt to mitigate the evil of the one order and ritualistic Vedic religion. तो अगर देखें जैन धर्म का अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं जो जैन धर्म था वो पहला ऐसा सीरियस अटैम्प्ट था, मतलब जो Jainism है उन्होंने ही पहला स्टेप लिया था किसके खिलाफ, जो वर्ण सिस्टम है उसके खिलाफ, जो वर्ण सिस्टम में होने वाले जो एविल्स है ना बहुत ही बुरी चीज़ें हैं उनको, और जो वैदिक रिलीजन में बहुत ही रिचुअलिस्टिक मतलब बेकार के जो रिचुअल्स होते हैं उनके खिलाफ पहली बार जो आवाज़ उठाई थी वो भी जैन ने उठाई थी, क्योंकि बौद्ध धर्म तो जैन धर्म के बाद शुरू हुआ था। जो अर्ली जैन थे उन्होंने जो संस्कृत लैंग्वेज है उसको, क्योंकि जो संस्कृत जो लैंग्वेज थी ना उसको कहा जाता था कि इस लैंग्वेज को जो बोलने का अधिकार है, यूज़ करने का अधिकार है, वो ब्राह्मण्स के पास ही है बस। तो उन्होंने इस चीज़ पर भी सवाल करे। They adopted instead of the Prakrit, इसलिए उन्होंने संस्कृत लैंग्वेज को ना चूज़ करके उन्होंने प्राकृतिक लैंग्वेज को चूज़ करा, जिससे कि वो अपनी बातों को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा पाएँ, क्योंकि संस्कृत तो सिर्फ ब्राह्मणों ने अपनी लैंग्वेज बता रखी थी, तो बाकी जो कॉमन पीपल थे उनको तो आती ही नहीं थी। तो इसीलिए उन्होंने अपने डॉक्टराइंस को जैन धर्म में उन्होंने प्राकृतिक लैंग्वेज फैलाया, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनकी बातों को समझ सकें। रिलीजियस लिटरेचर की बात करें तो उन्होंने जितने भी उनके टेक्स्ट वगैरह है वो अर्धमगधी लैंग्वेज में लिखे, और ये सिक्स सेंचुरी के आसपास ज़्यादा लिखे गए हैं।
उसके बाद उन्होंने एक पढ़ाई लिखाई के लिए, पढ़ने लिखने के लिए वल्लभी में एक ग्रेट सेंटर ऑफ एजुकेशन भी स्टार्ट किया। वल्लभी, वल्लभी आपको गुजरात में है। The adoption of Prakrit by the Jain help the growth of this language and its literature. जो प्राकृतिक जो लैंग्वेज है उसने बहुत ज़्यादा सपोर्ट करा जैन धर्म को फैलाने में, क्योंकि जब चीज़ें लोगों को समझ आएंगी तभी तो वो फैलेंगी, तो समझ ही नहीं आएगी तो वो क्यों फैलेंगी। तो इनका जो लैंग्वेज और लिटरेचर था दोनों ही इन्होंने ऐसी लैंग्वेज पर रखा जो लोग ईजिली उसको पढ़ पाएँ। Many regional languages developed out of the Prakritik and the particularly short uh, Seni which from the Marathi language developed. तो कहीं ना कहीं यहीं से भी जो मराठी लैंग्वेज थी वो भी यहीं से डेवलप होती है। The Jain composed the earliest important work, uh, Apabhramsha and the compiled it first grammar. ठीक है, तो ये इनकी पहली ग्रामर थी। Jain literature comprise epic, Purana, novel, drama. तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं जो जैन धर्म वालों ने कंप्राइज करी। ठीक है, A large percentage of Jain writing is still in a form of manuscript. बहुत सारे जो चीज़ें हैं जैन राइटिंग है वो अभी भी मैन्यूस्क्रिप्ट की फॉर्म में है, that you have yet to be published and which were to be found in the Jain shrine, जो हमें कहाँ से मिली है, जो जैन श्राइन्स हैं, है ना, जहाँ जहाँ पर जैन रहते थे गुजरात और राजस्थान में। In early medieval time Jain also made substantial use of Sanskrit. लेकिन मेडिवल टाइम में देखा गया है कि जो जैन है उन्होंने भी संस्कृत लैंग्वेज का यूज़ करा है और बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो संस्कृत में लिखी हैं। Last but not the least, they contributed to the growth of the Kannada in which they wrote extensively. और यहाँ तक कि इन्होंने जो कन्नड़ है बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन हाँ जो कन्नड़ लैंग्वेज है उसमें भी इन्होंने काफ़ी चीज़ें लिखी हैं। Initially like the Buddhist, the Jain were not image worshipper. Later they began to worship Mahavir and also the 23 Tirthankar. जैसे जो बुद्धिस्ट था, शुरुआत में जो बौद्ध धर्म था उसके अंदर भी वर्शिप्स जो इमेज वगैरह होती है, मूर्तियाँ होती हैं, उसकी पूजा नहीं की जाती थी और ना ही ऐसे जैन धर्म में की जाती थी। लेकिन जैन धर्म में भी बाद में जो वर्शिप है, आइडल्स वर्शिप है, उसको स्टार्ट कर दिया जाता है। वो महावीर की पिक्चर्स बना के उनकी पूजा करने लगते हैं और बाकी जो 23 तीर्थंकर है उनकी भी। Beautiful and sometime massive images in stone were sculpted for this purpose. और इसके लिए काफ़ी सुंदर और बड़ी जो स्टोन की जो मूर्तियां हैं उनको बनाया जाता था, स्पेशली जो कर्नाटका, गुजरात, राजस्थान और एमपी, यहाँ पर बहुत सारी जो आपको ऐसी मूर्तियाँ दिखाई देंगी। जो जैन आर्ट है एशियन इंडिया टाइम में is not as rich as it Buddhist counterpart. अगर देखा जाए जो जैन आर्ट है वो एशियन पुराने टाइम में इतनी ज़्यादा तो नहीं थी जितनी ज़्यादा जो बुद्धिस्ट है उसमें बनाई जाती हैं, जो ये आर्ट वगैरह जितना ज़्यादा उसमें ज़्यादा फ्लरिश होती है वो। But Jainism contributory, uh, contributed substantially to art and architecture in medieval time. लेकिन अगर मेडिवल टाइम देखोगे तो वहाँ पर आपको दिखेगा कि आर्ट और आर्ट, आर्ट जो आर्किटेक्चर है उसमें जैनिज्म का आपको एक पार्टिसिपेशन देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये पूरा हमारा जैन जो Jainism जो रिलीजन है वो ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम आपको मिलेंगे बुद्धिज्म के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और आपको कोई भी डाउट आता है तो आप हमसे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you.